नवंबर का महीना खत्म होने में कुछ ही दिन बाकी हैं दिसंबर अपने साथ कई बड़े बदलाव लेकर आ रहा है कुछ बदलाव आपकी जेव काटेंगे तो कुछ आपको रहात पहुचाएंगे जैसे बैंकिंग और EPFO सहीत कई नियमों में एक दिसंबर से बदलाव होने वाला है इनका असर आम आदमी पे सीधे तौर पर पड़ेगा इसलिए आज हम आपको इस वीडियो में ऐसे ही पांच बदलावों के बारे में बताने जा रहे हैं पहला बदलाव जुड़ा है आधार से दरसल यूनिवर्सल अकाउंट नमबर यानि UAN को आधार कार्ड से 30 नवंबर तक लिंक कराना जरूरी है ऐसा अगर आप 30 नमबर तक नहीं कर पाते हैं तो एक दिसंबर से आपके खाते में कंपनी की और से आने वाला कॉंट्रिब्यूशन रोक दिया जाएगा इसके अलाबा अधार कार्ड से लिंक नहीं कराने पर आपको EPF अकाउंट से पैसा निकालने में भी परिशानी हो सकती है दूसरा बदलाव है SBI क्रेडिट कार्ड यूजर्स के लिए अगर आपके पास SBI का क्रेडिट कार्ड है तो अगले महीने से इसके जरीए खरिदारी करना आपको थोड़ा महंगा पड़ेगा क्योंकि SBI क्रेडिट कार्ड यूजर्स को हर खरिदारी पर 99 रुपे और टेक्स अलग से देना होगा ये प्रोसेसिंग चार्ज होगा SBI के अनुसार 1 दिसंबर 2021 से सभी मर्चिंट को EMI के लेंदेन पर बतौर प्रोसेसिंग चार्ज 99 रुपे और टेक्स देना होगा आपको बता दें सबसे पहले SBI क्रेडिट कार्ड ने इसकी शुरुआत की है आगे बढ़ते हैं और अगला बदलाव आपको बताते हैं अगला बदलाव जुड़ा है पंजाव National Bank की व्यासदरों से देश के दूसरे सबसे बड़े बैंक पंजाव National Bank ने अकाउंट औल्डर्स को जटका दे विया है दरसल बैंक ने सेविंग अकाउंट्स की ब्यासदरों में कटोती करने का फैसला किया है बैंक ने सेविंग अकाउंट्स की ब्यासदरों को सालाना 2.9 से घटा कर 2.8 फीस दिकरने का फैसला किया है PNB की ये नई दरें 1 दिसंबर से लगू हो जाएंगी अगला बदलाव जुड़ा है आपके घर में रोज इस्तमाल होने वाली माचिस से दरसल माचिस की कीमत 14 साल बाद दो गुनी होने जा रही है एक दिसंबर 2021 से आपको माचिस की एक डिब्बी के लिए एक रुपा की जगा दो रुपए खर्चने होंगे आखरी बार 2007 में माचिस के डाम 50 पैसे से बढ़ा कर एक रुपे किया गया था कीमतों में बढ़ोतरी की वज़ा पर नज़र डाले तो माचिस को बनाने के लिए इस्तमाल होने वाले कच्चे माल के दामों का बढ़ना इसकी वज़ा बताया जा रहा है अगला और आखरी बदलाव है आपकी रसोई से जुड़ा यानि लपीजी से जुड़ा लेकिन इस बार बढ़ोतरी नहीं वलकि कमी होने की आशंकाजत आई जा रही है दरसल सरकारी तेल कमपनिया हर महीने की पहली तारीक को लपीजी सेलेंडर के दामों की समिक्षा करती है अफरीका में कोरुणा वायरस का नया वेरियंट मिलने के बाद कच्चे तेल के दाम में बड़ी गिरावट आई है ऐसे में उमीद है कि एक दिसम्बर से समिक्षा में एलपीजी सेलेंडर के दाम कम हो सकते है और अगर ऐसा होता है तो देश क्याम जनता की जेब पर कुछ बोज तो जरूर कम होगा तो ये थे वो पांच बदलाव जो आने वाली एक दिसम्बर से आपकी और आपकी जेब पर असर डालेंगे